हेलो फ्रेंड्स हम लोग के सिद्ध करवेटे की अंदर रूट 2 अंदर रूट 3 एक आपरमेश संख्या है इस टाइब का हमने प्रूब किया पहले और इसे जन्रल रूप में क्या होता है अंदर रूट P पी अगर अभाज संख्या हो पी एक अभाज संख्या है और तो अंदर रूट P यह क्या होगा यह आपरमेश संख्या हमेशा होगा लेकिन क्या होना चाहिए पी एक अभाज संख्या है जब पी अभाज होगा तब यह बात सही है जहां पी एक अभाज संख्या है माल लिजए जैसे की हमारे संख्या है क्या है दो तीन पांच साथ ग्यारा तियरा सत्रा नेज तेज बनतिस एक तिस है जाए तो जब यह संख्या होगी तब इसका अंदर रूट आप लगाएंगे यानि अंदर रूट 2, अंदर रूट 3, अंदर रूट 5, अंदर रूट 7, अंदर रूट 11, अंदर रूट 13, यह हमेशा क्या होगी, आप पर में संख्या होगी, यानि PYQ के रूप में नहीं लिखा जा सकता, तो इसको एक जन्रल रूट में प्रूट कर लेते हैं, आप एक जन्रल रूट के अंदर कोई भी अवाज संख्या हो, तो वह आपर में संख्या होती है, यह अनि लोग यह वात प्रूट कर लेते हैं, सब कुछ सेम रहेगा वहीं, हम लोग को क्या तो दिखरना है कि रूट पी रूट पी आ पर में संख्या है रूट पी आ पर में संख्या है ये सिर्द करना है जहां पी पी क्या है अभाज पी क्या है पी क्या हुना से है तो अंदर उट पी हमेशा क्या होगा अपर में संख्या होगी कि इसका हम लोग क्या देखेंगे प्रूब देखेंगे तो इसका प्रूब हम लोग के स्टार्ट करते हैं एक दों सिमिलर ऐसे रहेगा जैसे रूट तू और रूट थी का हम लोगों ने से दिख्या था तो पहला इसकर क्या करेंगे जो हमको प्रूब करना है उसका उल्टा मानके चलेंगे मतलब कि माना रूट पी एप परिमे संख्या है और पी के बारे पता है कि पी कैसी संख्या है अवाज भाज होगी तो अंदर रूट के अंदर जैसे देखें 16 है तो 16 का अंदर रूट के बजाएगा चार हो जाएगा तो यह चार पता है क्यों में लेख सकते हैं अंदर रूट 16 के इसे संख्या होगी परिमे संख्या होगी इसलिए बोला जाता है कि यह क्या होना चाहिए अभाज तभी परिमे संख्या होगी अधरवाज यह परिमे संख्या होगी अधर रूट के अंदर 16 अंदर रूट के अ इस प्रवेस नंशा है तो परिमेस अंशा को जानते हैं तो पर वे स्थार्ण्झा है root Q कि रुटी लिख सकते हैं लोग volunteer बटा भी और भी उडांख है कि बिजयो नहीं हो सकता और डी डी यूबने मुझगाइब काइंसल कर देंगे इस इस पहुचें कि ए और बी जो है अब किसी संख्या से डिवाइट नहीं होगी तथा ए तथा बी में एक के अलामा और कोई उभाइनिस्ट उभाइनिस्ट गुरंखन नहीं है मतलब कि प्यू के रूप के संख्या ऐसे भी हो सकते हैं दस बटा चालिस लेकिन आप इसको जब कामन जो है दस चोका चालिस इसको कैंसर करेंगे तो यह एक बटा चार इस रूप में हो गया आप एक किलामा किसी संख्या से नहीं बटेगी तीजिक को क्या बोला जाता है तो मतलब कि एद अथा भी कि एद अथा भी साभाज है कि साभाज को फ्राइम कि अथा जब दो संख्या ऐसी होती है कि जो दोनों में एक के लामा और किसी संख्या से डिवाइट नहीं हो तो उनको क्या बोला जाता है साभाज रूट पी बराबर एबाए बाए बी अब लोग क्या करते हैं दोनों साइट जो है बी से मुल्टिप्लाइट करते हैं कि इसका अगला इसकर क्या आएगे हैं अधि है इंट् Reddit क्या कि निकीं भी पीका वोल स्क्वाइर प्राबर तो बी रूत्व करेंगे तो आप बैकर बी डी रूट में minus यानि बी रूट कстати बाबर क्या होुगा एच इस्कौाइर यहां से आदिन स्कpoint या किया मेले बीॉट में और owned या तो यह B² रूट पी रूट पी रूट पी हो गया, तो यह B² इंटू P, बराबर यह क्या आ गया, A², अब देखे, A² जो है, वो क्या है, B² इंटू P है, वो P एक अभाज जो संख्या है, P एक अभाज संख्या है, तो A² हमेशा कैसी भी संख्या हो, A² अगर P इंटू B² है, हम किसी भी संख्या को माले कहें, कि वो 10 गुड़े यहाँ पे आप कोई भी संख्या रख दो, कोई भी कुरान के हाँ पे आप रख दो, तो अब आप इस पूरे नंबर को जो इक्वल यह आएगा, जो पूरे नंबर उसको जब 10 से डिवाइट करोगे, तो हमेशा डिवाइट हो जाएगा, क्योंकि यह 10 और यह 10 खतम हमेशा हो जाएगा, यही आपका जो नंबर होगा वही बचेगा, तो उसी साब से A² क्या है, A² हमेशा क्या है, P गुड़े B² है, तो जब कभी भी आप A² मतलब कि P इंटू B² में जब P से डिवाइट करेंगे, तो हमेशा P, P खतम होंकि B² रच जाएगा, यानि कि A² यानि P इंटू B² क्या है, P से भाज है, इससे हम लोगों को क्यानिस करश निकला, कि A² P से भाज है, A² P से भाज है, अब हमको यह पता है, थ्योरा हम लोगों ने एक देखा था, पर में यह 1.3 था, उसमें क्या, उसमें लोगों ने क्या देखा था, कि अगर P, उसमें ऐसा था कि A² P से भाज है, यह पता है, और P कैसा होना चाहिए, अब हाज से भाज होना चाहिए, उस थ्योराम में यह था, पी भाज से भाज होगा तो नहीं, तो यह क्या निकलता था यहां से कि A² P से भी भाज होगा, यह थ्योरम 1.3 है, हम लोग पहले देख चुके हैं, कि अगर कोई भी नंबर है, A² P से भाज है, और P कैसा होना चाहिए, अब हाज संख्या, तो A, P से भी भाज होगा, जहां P अबहाज संख्या है, जहां P अबहाज संख्या है, यानि अगर P अबहाज है, तभी हम लोग इस स्टेप से, इस स्टेप पह आप आएंगे कि म voir A² P से भाज है, तो A B P से भाज होगा, कि अधो ए पयकर पीश के अहां के यहां से हम लोग कि क्या निकालेख़ कि यह ब피 disp से भाज होगा कि यहां ने क्या स्वाजा कुछ करणा? प्रमें 1.3 का यूज करके कि अगर A स्पायद P से भाज है तो A भी क्या होगा P से भाज होगा जब A P से भाज है मतलब कि A हमेशा क्या है P से भाज है यानि A वराबर P उड़े कोई नमबर C रिख सकते है तो जहां C उड़ा है ये A कोई नमबर है को हमेशा P से भाज है तो उसको P उड़े कोई और तुड़ा ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं अब A बराबर P उड़े कोई रखते हैं यहां पर रखते हैं हम लोगों को B स्काइर इंटू P बराबर A स्काइर पता है इसमें क्या रखते हैं यह बराबर P उड़े इंटू C रखने पर यह बराबर P उड़े इंटू C यहां रखते हैं तो यह क्या होगा B स्काइर इंटू P बराबर P स्काइर इंटू C स्काइर एक पी एक पी कैंसर हो जाएगा तो यहां से क्या बचेगा यहां बी स्काइर बचेगा यह खतम हो जाए यहां से क्या मिला कि B स्काइर क्या होगा पी इंटू C स्काइर है यहां से क्या मिलों इटालेंगी कि B स्काइर पी का गुरज है यहां से क्या निकला यहां से क्या निकला कि B स्काइर पी से भाज है तो पर में पॉइंट सरी क्या कहता है कि अगर कोई नंबर का स्काइर किसी अभाज संक्या से भाज है तो वो नंब अगर भी क्या होगा उस संख्या से भाज होगा यानि बी अगर पी से भाज होगा तो इसका मतलब क्या हो गया ए पी से भाज है और बी भी पी से भाज है इसका मतलब क्या होगा हम लोग कौन से लाज पे पहुंच गए कि ए और बी में ए और बी का गुरंखन पी होगा यहां पे देखो क्या करें है कि रूट पी बराबर जब ए वाई भी को अल्टिमेट कैंसिल करके उस रूब में लिखे हैं कि अब इसमें कोई कामन फैक्टर नहीं बचा है कि इसको भी कैंसिल करें इसको भी कैंसिल करें ए और बी क्या है को फ्राइंग है और हम लोग कौँ से निसकर्स में पहुँचिए कि A और B का ओने सुखरंखन P है तो यह एकदव इसके अपोजिट आ गया कि नहीं अपोजिट आ गया तो यह दलत निसकर्स में हम लोग क्यों पहुंचें क्योंकि हम लोग जो परगलपना लेके चले थे कि रूट पी एक परमेशन क्या है वह ही गलप है तो यहां पर आप ले सकते हैं A और B का वहने शुक्रंखन P होगा यह इस तत्य के विपरीथ है कि A और B साहभाद है इसमें एक लाइन लोगे सकते हैं कि यह इस तत्य के विपरीथ है कि A और B में A के अलामा और कोई और कोई और कोई गुरंखन नहीं है यह इस तत्य के विपरीथ के विपरीथ है कि A어 B माराक कोई पमसकंदches नहीं है तो यह होगा, इस तत्य का विपरीथ है लिए सिKYा विपरी hen लेसा किया सकते है विपरीथ है और B में के अलामा और कोई परोन रहे शुक्रंखन नहीं है अता हमारा मानना गलत है, अपने लिए क्या हमारा मानना की root P A परमेशंक्या है, गलत है है जो परिकल्पना हुद्फ करके चले हैं कि रूट P ने संख्या है ये गलत है तो sür幹 संख्या आया तो पर में होती है या या ऑ-भं । इसके िवन पहसे ही कि आप पर्मे संख्या होगी यह नोग जन्र पूर्व कर लिये कि अभाज होना क्यों जलूरी है इस स्टप के लिए कि अगर A squared P से भाज है तो A P से भाज होगा इसमें क्या होता है P अभाज संज़ा होती है तभी यह लगता है अगर P मालोग यहां पे कोई बोले कि अभाज ही क्यों चलेगा मानों भाज हो तो भाज हो तो हम लोग A square P से भाज है तो A P से भाज होगा यह हम नहीं कर सकते अगर P A का भाज सकता ना हो तो यह हम लोग ने एक जनरल प्रूब कर लिया फिर इसके बाद हम लोग देखते हैं कि पर्मेश संख्या और आप पर्मेश संख्या को जोड़ने घटाने गुरा पाफ करने पर क्या आता है तो दू स्टेटमेंट है पहले मैं लिए देता हूं दू स्टेटमेंट है एक पर्मेश संख्या एक पर्मेश संख्या और एक आप पर्मेश संख्या का योग या अंतर एक आप पर्मेश संख्या होती है इसे स्टेटमेंट का मझरब क्या हो है? कि दो नमपर आप पास है? एक पर्मेश है और एक आप पर्मेश है यह आपर मेर संख्या आएगी जैसे हमको पता है कि जो पाई होता है वो आपर मेर संख्या होती है यह 22 बटा 7 तो हम लोग कैलकुलेशन के लिए लिखते हैं यह 22 बटा 7 के रूपन नहीं होता है यह क्या होता है पाई आपर मेर संख्या होती है कि यह क्या च्छेट के लिए अगर बाई और पाई जेट्टि रबाइस बड़ा साथ की इक प्र होता तो पाई तो पर चुत की होते हैं तो अगर एक परबेसान के रोप में नहीं हम लोग डिखने जासे हैं मां लोग पाई आप परमे है पाइल नमा लुद आपने पंदरा जोड़ा तो यह क्या है आप परमे और पंदरा क्या है परमे तो जोड़ने के बाद जो आपका आएगा वो क्या होगा आप परमे खटा दीजिए पाई से पढ़ा से पाई को घटा दीजिए ये क्या होगा ये दोनों आप अधिये संख्या होगी तो पहने का मत्तब ये वह कि आपको एक परमे संख्या और एक आप परमे संख्या दी वो, तो दोनों को आज जोड़ो या भताओ, वह मेंसा क्या आएगा, आप पर्मे संख्या एगा, एक स्टेज़ में पर्मे संख्या एगा, एक सुनियतर पर्मे संख्या, एक सुनियतर पर्मे संख्या एगा, एक आप पर्मे संख्या, गुरण पर अभाग का, और एक सुनियतर पर्मे संख्या, और हएग, एक एक आपनमेसंख्या का पुरंखल या भागपल आपनमेसंख्या होती है सब्सक्राइन इंद आप्वे संख्या इसको कि नेटर पर्वे संख्या इसका क्या मतलब होता है सून नेतर कि सून के इतर इसका मतलब होता है सून के comment सुन निके अलाव सुन निको छोड़ कर यहां क्या कहते हैं कि सुन निको छोड़ कर जैसे लोग बोलते हैं कि यह काम करने इसके इतर और कोई काम नहीं करना है तो उसका मतलब सून निको छोड़ के जो भी पर्मे संख्या होगी क्यों कि सुन निको पटाये क्लिप सकते हैं कि ने ले सकते हैं यह सुनन कराबर है कि ने मराबर है तो यह भी पूरांख है यह भी पूलांक है और क्यों जीरो नहीं है यानी नीचे वाँँ नहीं तो क्या होगा यह सून्न क्या है यह संख्या है यह जो आपने हैं यह सून्न परलाभू नहीं सुन के अलावा कोई भी पर्मे संख्या हो और एक पर्मे संख्या का गुरंखल या भाखल आपर्मे संख्या होती है सून माले पाई है आ पर्मे है और सून पर्मे है अगर हम इसको करेंगे तो यह सून आ जाएगा यानि यह पर्मे आ जाएगा इसलिए यह स्टेट्मेंट सून पर लागू नहीं होता यह आ पर्मे है और यह पर्मे है तो यहां आ परिमे नहीं होता यह पूरा की अपर भी होता हिए दस होता तो यह क्या आजाता है अ विद्वर्न पाइब क्या आप पर्मेंग कि यह स्टेटमेंट हो गया हम लोगों का कि सून नहीं करते ही कोई भी पर्मे संख्या आप उनको बुड़ा करो या भाग करो वो हमेसा क्या होगी आप अपर में पर भी यह लगी लेकिन पर नहीं होता क्योंकि सूदी देखिए और में गुढ़े सूनी पर में क्या हो जाता है जिरो हो जाता है बंदा फर्मे हो जाता है तो इसका हम लूप एक दो प्रूब देखेंगे प्रूप एक्दम वह ऐसे ही होगा जैसे हम लोग प्रूप कर चुक हैं कि रूट टू रूट थ्री या रूट पी एक आपर में संख्या है जहां पी एक अवाज संख्या है एक्जाम पर क्या हम लोग देखते हैं एक्जाम पर 10 आपके बूप में दिया है एक्जाम पर 10 दर्साइए कि 5 माइनस रूट 3 एक आपर में संख्या है दर्साइए कि 5 माइनस रूट 3 एक आपर में संख्या है कि पत्ती में क्या करेंगे उन्हों वहीं पुराना में प्रूब बाइं कंट्रा डिक्संग कि हमको जो सिद्ध करना है उसका विप्रीत मान के चलेंगे और पुछ ऐसे निसकर्स पर पहुंचेंगे कि जो बिरोधा भास हो गया तो फिर हम लोग क्या कहेंगे कि यह नहीं हो सकते हैं इसका मान के चलेंगे वही गलत होगा तो आप पर्मिय संख्या सिल करना है पहले स्टेप क्या होगा माना माना ऐसे माना थो प्रूट थी बीड़ एक परमिय संख्या तो परिमेशंचा है तो क्या होगा, 5-ROOT3 ये क्या होगा, Aby B के रूप का होगा थी नहीं होगा 5-ROOT3 ब्रावद Aby B, A और B क्या है पूरांख ये पूरांख है, और D0 नहीं होसकता 5-ROOT3 क्या होगा आपका A by B और A और B क्या है, पूरांख है आप इसको फोड़ा इधर करिए रूट रूट ठीका साइड बदल ये धर और इधर ले आएगे तो फाइड कि इसका साइड बदल ये इधर लाएगे तो यह माइनस में हो जाएगा ये वाइभी बराबर क्या हो जाएगा रूट अब नावद क्या है फाइप पेशन च्जा है यह परमे है नमय और परमे में परमे में जोड़ो या भटाओ तो हमेंशा क्या हम्दा परमे में लेकर रूप प्रिशन क्या है आपरमे है तो इधर वारा जो है, ये पूरा क्या है five minus www ये परमेश संख्या है और इधर वारा जो है, ये आपरमेश संख्या है तो ये दोनों equal हो सकते हैं कभी दोनों side equal होने का मतलब कि जो ये है, वही ये धी तो जो यह है यह कहरा है कि है ऑप पर मेशन क्या है और किfilm से जोड़ों को घड़ा है तो हम लोगों को यहां से क्या आगया है यहां से लोग कहेंगे कि 5-ayb एक पर्मेर संख्या होगी अंदर मूट 3 क्या होगा एक आपर्मेर संख्या होगी होगी यह है तो पर्मेर संख्या आपर्मेर संख्या इकल नहीं हो सकते हैं तो स्टेट्मेंट इसमें क्या लिखेंगे चलिए ऐसा कर लेते हैं लोग इसका यूजी नहीं करें हमको पता है नहीं कि रूट 3 क्या है इसका यूजी नहीं नहीं गरेंगे तो यह लेकिन पता है कि पर्मेर है यह भी क्या है पर्मेर संख्या है तो 5-ayb एक परमेशन क्या है तो रूट 3 भी एक परमेशन क्या होगी है रूट 3 की एक क्या होगा परमेशन क्या होगा क्योंकि रूट 3 भाई परमेशन क्या है यह इस तत्य का विरोधावास है इस तत्य का विरोधावास है कि रूट 3 एक परमेशन क्या है आज देखिए यह इस तत्य का विरोधावास कि हम लोग ने तो पढ़ा आवी तक कि रूट 3 आप परमेशन है और यहां पर तहां पहुंचगे कि रूट 3 परमेशन क्या पूरा मैध्व लटा हो गया तो रूट वाहस उत्पन हुआ, इसलिए उत्पन हुआ, क्योंकि हम लोग जो मान के चले हैं, जो माना है वही डलत होगा, तब ही तो डलत निसकर्ज पर पहुंचें, आता हमारा मानना मानना की 5 माइनस रूट 3 एक परमेश अंचा है गलत, यह जो हम लोग मान है, यह मान की जो चले हैं, कि रूट 3, 5 मानस रूट 3 एक परमेश अंचा यह गलत है, तो सही क्या होगा, अगर 5 मानस रूट 3 एक परमेश अंचा नहीं है, तो 5 मानस रूट 3 क्या होगा, आप परमेश अंचा होगा, 5 मानस रूट 3 एक आप परमेश तो हम लोग कैसे प्रूब के प्राइब माइस रूट 3 एक आप हर्मेशन क्या है यह किसी भी करना है तो प्रूब वाइट कंट्राडिक्शन में हम लेके चलेंगे उसका उल्टा और कुछ ऐसे निस्कर्स पर पहुंचेंगे कि वहां से हमको यह निसकर्स मिला इसका मदब वही मानना जलत रहा तो पर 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 नहीं हो सकता है हुझ कि 5 करें यह परमे संख्या मैं सब इधर वाली तो परमे संख्या है और इधर वाली क्या है आपरमें है तो हम को क्या मिला है कि 5-1 एक पर्मेसंख्या होगी यह इस तर तिका प्रमें भी है और हमको पता है कि root 3 यानि अंडर root के अंदर कोई भी अवाज संक्या होती है तो अगर मानना कि 5-3 पर्में संक्या है गलत है हम लोग यही पहले step में जो माने हैं यही गलत चले है तब ही पूरा यहां पर जाके ध्वस्त हो गया तो अगर वह गलत है तो सही क्य है अगर कोई सब्सक्राइब पर में नहीं है तो क्या होगी आपर में अधाइब मानिस रूट थी आपर में संटा होगी कि एग्जांपल 11 देख लेते हैं हम लोग मल्टिप्लिकेशन लाइक और रोग कर लेते हैं कि एग्जांपल 11 है आपका कि दर्साइए कि 3 रूट टू एक आपर में संटा है उदा हम गया दर्साइए कि 3 इंटू रूट टू एक आपर में संटा है कि हम लोगों ने क्या पढ़ा था एक लाजिक तो हम लोग जामते हैं कि अगर आप परिमें बुढें परिमें करते हैं तो आप परिमें आता है लेकिन इसको प्रूब करना है मनला उपक्ति कोई भी मैंसमेटिक्स में कोई भी चीज प्रूब करने का क्या मतलब होता है कि हम लोग अपने पुराने नालेज से जो है उस नालेज को क्या करेंगे बेरिफाई करेंगे कि वेरिफाई क्या उसको पूप बेरिफाई अलब चीज होगे उसको क्या करेंगे उस लाजिक तक पहुंचेंगे जो उनको सिद्ध करना है हम अपने पुराने नालेज से उसका कोई यूज नहीं करेंगे तो वो उसकी पूप बोला जाता है तो आज अब को आजये देखा है कि आठ जुल प्रुबर कि अ Sans पर में यह बोलते हैं कि अ पर्विय चंख्या है। और बी क्या है उडांक है आप इसको PY क्यों ही कह सकते हैं कोई फर्क नहीं पड़े है उडांक है और P0 नहीं है तो 3 इंतु रूट 2 बराबर AY B अब क्या करते हैं 3 को क्या करते हैं 3 से 2 साड़ डिवाइड कर देते हैं तो 3 root 2 by 3 AY B इंतु 3 यह हो गया यह 3 3 खतम हो गया जाने 2 बराबर क्या हो अब क्या है आपका AY 3 B ये पुरांत है, बी भी पुरांत है, बी को तीन से मल्टिप्लाई करेंगे, ये भी पुरांत होगा, तो ए भाई थ्री भी क्या है ये, पर्मेशन क्या है कि नहीं है, ये पर्मेशन क्या होगा, क्योंकि पर्मे की डिफिनेशन क्या होती है कि P Y Q के रूप में P और Q पुरांग तो पहले से पुरांग थे B में जब 3 से मल्टिप्लाई करोगे तो वह भी पुरांग होगा तो A Y 3 B क्या होगा पर्मे संख्या है और root 2 की अपने कुछ नहीं है यह A Y 3 B के बराबर है तो इससे क्या मिल गया कि 거야 root 2 के बराबर है यहां यह ब्राबर न है तो जो एक थीवी होगा वहीं डूल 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 टूल आ की बहुंए घ्रीड के पर ना है जबतीचे क्या है ना संख्या है या इस तर्थ के विप्रीध है या इस तर्थ के विप्रीध है कि इसका मदब क्या हुआ आप पहुंचे माइफ्मेटिक्स में पहले से पुरूप है कि रूट टू एक पर्मे संख्या है कहां पहुंचिए रूट टू एक पर्मे संख्या है तो पुरा मायद धोस्त हो गया इसका मदब जो मान के चले होंगे वही गलत होगा तो विप्रीध है कि रूट टू एक पर्मे संख्या है अता हमारा मानना कि 3 इंटू रूट टू एक पर्मे संख्या है जो लोग माने है यही मानना क्या है तो 2 तो 3 रूट 2 एक पर्मे संख्या होगी क्योंकि संख्या या पर्मे होती है या आ पर्मे तो यहीं तक रखते हैं इसके बाद exercise 1.3 आएगा यहां तक रखते हैं तक रखते हैं तक रखते हैं